वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं और वहां से आप telegram group ज्वाइन कर सकते हैं और व्हाट्सएप नंबर भी वहां से ले सकते हैं।
आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। और आप तो स्कोर कार्ड भी DULLB ने रिलीज़ कर दिया है, तो आप जाके NTA के वेबसाइट पे जाके आप चेक कर सकते हैं। और अब तक अगर आपने नहीं किया है तो और आपको मार्क्स आपके पता चल गया होगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। और इसी के regarding मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ। इसमें मैं Cut off के बारे में आपको बताऊँगा। इसके बाद जो है जो सेंटर है हमारे पास डिपार्टमेंट ऑफ लॉ, उनके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। और आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। चैनल को लाइक कर देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे। और 2023 के लिए अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। मैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए जो है कोशिश करूंगा कि मॉक टेस्ट लेकर के आता रहूं और सब्जेक्ट टॉपिक वाइज जो है मैं कोशिश करूंगा कि हर एक टॉपिक पे विस्तार से उस पर चर्चा करें जो आपको समझ में आए। आइए हम अपने वीडियो के आगे तरफ आगे चलते हैं। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर होंगे, तो डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर होंगे वो आपके पास एडमिट कार्ड होगा ही, DULLB application form आप जाके डाउनलोड कर लें अगर आपके पास नहीं है तो। 10th का मार्कशीट जो है उसका एक जो है ओरिजिनल तो लेकर के जाएंगे ही, साथ में एक जीरोक्स करवा लेंगे। 12th का मार्कशीट ओरिजिनल भी होना चाहिए और आपके पास जीरोक्स भी होना चाहिए। क्वालिफाइंग डिग्री का भी जो है आप ये करवा लेंगे। उसके बाद जो है क्वालिफाइंग डिग्री के बाद जो है आप क्या करेंगे कि अगर रिजर्व कैटेगरी से है तो रिजर्व कैटेगरी से है तो आप SC, ST, EWS और OBC ये सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए। लेकिन EWS और OBC में अगर आप हैं तो आपके इस साल का ही जो सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। आइए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं और इधर देख लेते हैं कुछ। तो अगर PW से PWD है तो मेडिकल सर्टिफिकेट चाहिए। Print out original counselling registration form, ये जो 10th और 11th है ये आपको कॉलेज से ही मिल जाएगा, वहीं पे आपको ऐप फॉर्म मिल जाएगा जो आप फिल कर देंगे वहाँ पे। 12th में आपके पास कोई भी एक valid Aadhaar card, voter ID card, passport, ration card या ड्राइविंग लाइसेंस होने चाहिए। ये आप इनके जीरोक्स लेके जाएंगे और ओरिजिनल भी आपके पास होने चाहिए। अब Cut off की बात कर लेते हैं। तो Cut off देखें, Cut off मैंने अब तक मैं वीडियो इसलिए नहीं बना रहा था क्योंकि Cut off जो है इस यूट्यूब पे पता नहीं आसमान ज़मीन को एक कर रखा है। Cut off इतने आ रहे हैं, इतने आ रहे हैं, इतने आ रहे हैं। अरे Cut off जो है वो इंक्रीज होगा, ये तय है कि Cut off जो है वो इंक्रीज होगा, लेकिन इंक्रीज उतने नहीं होंगे। मैं एग्जैक्ट बता रहा हूँ कि आप देख लेना कि एक्सपेक्टेड ये होने वाला। मैंने कई सीनियर से बात किया, सीनियर से बात करने के बाद जो है मैंने इस पे सर्वे किया, सर्वे करने के बाद ये Cut off लेकर के आया हूँ। तो ये Cut off आपको देखने के बाद जैसे कि आप जनरल में देख लें तो 239 अप्रोक्स इतना होना चाहिए, एग्जैक्ट इतना ही होना चाहिए। और EWS का जो है वो क्योंकि इंक्रीज़ करेगा, क्योंकि इंक्रीज़ इसलिए करेगा EWS क्योंकि इसमें प्रॉब्लम ये है कि जो लोगों को पता नहीं था, स्टूडेंट को पता नहीं था, लेकिन अब धीरे धीरे उनको पता चल रहा है। वैसे लोग की जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है, नंबर ऑफ कैंडिडेट है EWS के, वो इंक्रीज हो रहे हैं। इसलिए OBC का अगर हम देखें तो OBC में मैंने सर्वे में ये देखा कि OBC 190 के आसपास ही जा रहा है और इसलिए मैंने 3 मार्क्स प्लस में और 3 मार्क्स माइनस में रखा है कि ये इतना ही जाएगा, इससे नीचे नहीं जाएगा OBC भी। क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट की अगर हम बात करें, नंबर ऑफ कैंडिडेट की बात करें तो OBC के भी इंक्रीज हुए हैं, लेकिन उतने इंक्रीज नहीं हुए क्योंकि इनके पास जो सीट है वो बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। SC की 169 है, तो आप जो है रखें कि आपका admission हो जाएगा। ST जो है वो 108, अगर आप ये मार्क्स हैं आपके पास, अगर यहाँ पे अगर आप फॉल करते हैं तो आप अपने आप को सेफ साइड में समझ सकते हैं कि आप जो हैं वो सेफ साइड में हैं और आपका जो मार्क्स हैं वो सेफ साइड है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि क्या Cut off दिखाए जा रहे हैं, क्या Cut off आने वाले हैं। 2-3 दिन की बात है, 2-3 दिन में Cut off भी आ जाएंगे और आपको क्लियर हो जाएगा कि आपके फर्स्ट, और ये जो मैं आपको दिखाया हूँ ये फर्स्ट Cut off दिखाया हूँ, मार्क नीचे भी जा सकते हैं, लेकिन ये फर्स्ट Cut off जो है वो ये होने की पॉसिबिलिटी है। वहीं पर आपको ज़्यादा दिक्कत अगर इसमें हो सकता है कि एक आध मार्क्स नीचे ऊपर हो जाए, लेकिन मुझे लगता है कि इससे ना नीचे होना चाहिए ना ऊपर होना चाहिए, एग्जैक्ट मार्क्स इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो और आप जो है डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने डॉक्यूमेंट्स को कंप्लीट कर लें और आप अपने admission के लिए जो है तैयारी है वो स्टार्ट कर दें। अब बात करते हैं Cut off date क्या होगी। तो Cut off date आज से 25 तक पोर्टल है वो ओपन है और यहाँ पे आप प्रेफरेंस चेंज कर सकते हैं। उसके बाद जो है आप प्रेफरेंस चेंज करने के साथ साथ क्या कर सकते हैं कि आप मार्क्स भी अपडेट कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि मार्क्स अपडेट और प्रेफरेंस चेंज होने के बाद 29 तक जो है पॉसिबिलिटी है कि 29 तक जो है वो Cut off निकलेगा। 20, क्योंकि 4 डेज़ का कम से कम मिनिमम टाइम चाहिए, क्योंकि प्रेफरेंस देखने के बाद ही वो admission का जो लिस्ट होता है वो निकलता है। तो इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, 29 से ज़्यादा नहीं जाने चाहिए, लेकिन नेक्स्ट वीक में आ जाएगा। तो Cut off date ये होगी। उसके बाद अगर हम बात कर लें कि बेस सेंटर क्या होने वाला है, तो बेस सेंटर की अगर हम बात कर लें, देख लो भाई कि CLC जो है या LC1 LC2, ये तीनों अपने आप में ही बेस्ट है।
ये तीनों अपने आप में ही बेस्ट है। अब किसी को CLC 1 मिलता है इवनिंग कॉलेज। इवनिंग कॉलेज में ये होता है कि सुबह आप ना जा कर के कहीं पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। सुबह अगर आप वर्क करते हैं तो काम कर सकते हैं, और आप जो है कोई कोर्ट को ज्वाइन करना चाहते हैं, इंटर्नशिप करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। वहीं CLC की बात कर ले, ये फुल टाइम है और CLC में आप पूरा टाइम दीजिए, इसमें बैक टू बैक क्लास नहीं होती, बीच में गैप होता है। वहीं CLC 2 की अगर बात कर ले तो इसमें बैक टू बैक क्लास होता है और क्लास ख़त्म हो जाते हैं। ये जो है CLC 1 और CLC 2 ये एक ही बिल्डिंग में क्लास होती है। इसके लिए जो है एक ही बिल्डिंग, जो नई बिल्डिंग अभी बनी है उसी में क्लास होती है, लेकिन ये पुरानी बिल्डिंग है CLC का। CLC सब इतना ये क्यों करते हैं कि CLC को ही सबसे ज़्यादा ये क्यों अहमियत देते हैं, वो इसलिए देते हैं क्योंकि CLC से ही मोस्टली जितने भी आप देखेंगे, चाहे जो बड़े बड़े जज बने हैं या एडवोकेट हैं, वो सब CLC से हैं, तो इसलिए। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, आप क्लास जा कर के कहीं से भी ले सकते हैं, लेकिन आप जहाँ के होंगे, जिस डिपार्टमेंट के होंगे, जिस कॉलेज, जिस सेंटर के होंगे, वहीं पर आपके जो अटेंडेंस है वो वहीं पे लगेंगे, लेकिन क्लास आप कहीं भी जाके ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा और आपको अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने डॉक्यूमेंट्स को बिल्कुल रेडी कर लें, क्योंकि admission का जो डेट है वो बस आ ही गया है। तो पूरी पूरी तरीके से एक फ़ाइल बना लें और आपको किसी भी तरह से जो है परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कहीं पे भी हेल्प की ज़रूरत हो आप मेरे वीडियो में कमेंट कर देना, मैं वहाँ पे रहूँगा। और चाहे वो करेक्टर सर्टिफिकेट से रिलेटेड हो या कोई और डॉक्यूमेंट से रिलेटेड हो, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मुझे चैनल पे कमेंट कर देना कि ये डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम आ रही है। अगर मुझसे हो पाता है तो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपके डॉक्यूमेंट में मैं आपका हेल्प कर सकूँ और आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स नहीं बन पा रहे हैं उनमें आपकी सहायता कर सकूँ। धन्यवाद। जय हिंद।